Hi everyone, welcome back to my channel. जैसे कि आप सबको पता है कि सीज़न स्टार्ट हो चुका है और वेडिंग सीज़न स्टार्ट हो चुका है गाइस, मेरा कहने का मतलब है। और ऐसे में अगर आपके पास भी प्री ब्राइडल पैकेजेस हैं और body polishing नहीं समझ आ रही कि कैसे करना है, कौन से प्रोडक्ट यूज़ करना है, तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को body polishing बताने वाली हूँ कि पहले तो मैं आपको ये समझाऊंगी कि body polishing होती क्या है और इसके क्या-क्या बेनिफिट्स है, इसके अलावा इसके प्रोडक्ट्स कौन-कौन से हम यूज़ करते हैं, सारी चीज़ें मैं बड़े डिटेल में समझाने वाली हूँ। तो गाइज़ जो ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं उनको बता दूँ, मैं लेकर आती हूँ beauty parlour course की क्लासेस। अगर आप फ्री में घर बैठे पार्लर का कोर्स सीखना चाहते हैं तो मेरी ये क्लासेस देखकर आप पार्लर का कोर्स आराम से फ्री में घर बैठे सीख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं step by step आपको समझाती हूँ कि किस तरीके से हम body polishing करते हैं। बस आप लोगों को ये और बता दूं कि सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही फ्री होता है। आप सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करिए, सो that जब भी मैं नया वीडियो आप लोगों के लिए शेयर करूँगी ना तो आप लोगों के पास उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। सब सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रोडक्ट्स क्या-क्या लगते हैं body polishing में। जैसे कि आप पिंक बाउल में देख सकते हैं, ये है क्लिनजिंग, और उसके बाद येलो वाले बाउल, बाउल में आप देख रहे होंगे ये होता है स्क्रब। अब body polishing में कई सारे प्रोडक्ट्स आते हैं। आपको मार्केट में इस तरीके की नेचर्स में मिल जाएगी, एफ आई सी की मिल जाएगी और भी कई, you know कई कंपनियों में आते हैं। वो आपकी मर्ज़ी है आपको किस में ले ले लेना है। और इस तरीके से खुले में भी आते हैं, जैसे कि आप क्लिनजिंग अलग से ले लीजिए, स्क्रब अलग से ले लीजिए, ऑयल मसाज के लिए ऑयल अलग से ले लीजिए। इस तरीके से अलग-अलग से भी फ्लेवर्स में आ जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ, ये है क्लिनजिंग, एरोमा की क्लिनजिंग है, स्क्रब भी एरोमा का है और ए बी एच का body polishing है ये, ए बी एच भी एरोमा की ही होती है। तो ये अलग से है, मतलब मैंने अलग-अलग से लिए। आप चाहें तो किसी ब्रांड का भी, मतलब एक किसी, जैसे मैंने आपको दिखाया नेचर्स का या फिर एफ आई सी का, इस तरीके से भी ले सकते हैं। तो ये सबसे पहले तो आपको ये तीन प्रोडक्ट की ही ज़रूरत पड़ेगी। इसका मतलब है सबसे पहले आपको क्लिनजिंग से स्टार्ट करना है, जैसे कि हम फेशियल में करते हैं। मैं क्विकली आप लोगों को यहाँ पर ये भी समझा दूँ कि body polishing की क्या, जैसे आप देख सकते हैं कि वीडियो में चल रहा है क्लिनजिंग, और सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको ये बता रही थी कि body polishing की क्या इंपॉर्टेंस होती है गाइस। देखो, अगर आप ब्राइड हो और आपकी शादी होने वाली है और आप कंफ्यूज हो कि आपको body polishing लेनी चाहिए या नहीं, तो इसका आंसर तो यस है कि आपको लेनी चाहिए। Because body polishing से जितनी भी हमारी डेड स्किन हो रही होती है और जितना भी हमारा you know weather के हिसाब से हम अपना पूरी बॉडी पे हम इतना ज़्यादा ध्यान नहीं रख पाते हैं, तो हमारी बॉडी को एक तो पैम्पर मिलता है, उसके अलावा हमारी बॉडी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाती है। यहाँ पर मैं आप लोगों को लेग्स पर क्लिनजिंग करके दिखवा रही हूँ और यहाँ पर आप स्टार्ट लेग से कर सकते हैं या फिर अपर से कर सकते हैं, लेकिन जिस तरीके से अगर आप मेरे स्टूडेंट हैं और आपको सीखना है तो आप लेग से करिए, क्योंकि body polishing पूरे में होती है, लेग, बैक, टमी और हैंड सब पे होती है। अब हमारा क्लाइंट जितना भी पार्ट हमें शो करना, मतलब क्योंकि देखिए हर कोई body polishing आ, के लिए कंफर्टेबल नहीं होता है वीडियो बनाने के लिए। तो जितना भी हमारा क्लाइंट हमसे बोलता है उस हिसाब से फिर मैं आपको यहाँ पर शूट करके बता रही हूँ। गाइज़ मैं आप लोगों के लिए बहुत सारी मेहनत करती हूँ और आप लोगों को एक एक कॉन्सेप्ट समझाने के लिए काफ़ी मेहनत करती हूँ। तो गाइज़ लाइक बनता है और उसके साथ साथ अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे अभी तक फॉलो नहीं किया ना तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए। तो यहाँ पर जो हम body polishing कर रहे हैं दोनों लेग्स पे करते हैं और body polishing कम से कम एक से डेढ़ घंटा आराम से चलता है। यहाँ पर आपने देखा होगा हल्का सा हमने स्प्रे कर लिया। स्प्रे हमने इसलिए किया कि अगर किसी की बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन हो रही है तो आप इस तरीके से पानी से कर सकते हैं। नाउ मैंने एक पैर पे अभी क्लिनजिंग कर दी है। क्लिनजिंग के बाद बारी आती है स्क्रब की। स्क्रब करना स्टार्ट करेंगे। क्लिनजिंग की हमने क्लिनजिंग आपको दो से तीन मिनट तक दोनों लेग्स पे करनी है। एक दो मिनट एक लेग पे, फिर दूसरे फिर दूसरे लेग पे। दोनों, अभी मैं आपको एक एक पे करके इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि दोनों पे करके दिखाऊँगी तो समझ ही नहीं आएगा आप लोगों को। अब यहाँ पर स्क्रब में भी आपको क्या करना है, फुल लेग पे स्क्रब करना है। मैं आपको बैक पे भी करके दिखाऊँगी। सर्कुलर मोशन पे आपको ध्यान रखना है कि सर्कुलर मोशन पे आपको इस तरीके से करते जाना है। आप लोग ना स्टेप का बड़ा ध्यान रखा करें कि किस तरीके से मैं स्टेप का मूवमेंट कर रही हूँ। जिस जिस तरीके से हम यहाँ पर कर रहे हैं ऐसे ही आपने करनी है तो बहुत अच्छे से स्क्रब होगा। स्क्रब का भी टाइमिंग दो से तीन मिनट तक का है गाइस, दो से तीन मिनट तक आपको स्क्रब करना है। एंड आपको इसी तरीके से गोल गोल सर्कुलर मोशन में करते जाना है। और अब मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाली हूँ बैक मसाज। तो बैक मसाज के लिए आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर हमने अभी क्लिनजिंग करी थी तो इसी तरीके से आपको क्लिनजिंग करनी है यहाँ पर। और सर्कुलर मोशन में अब बैक मसाज पे ना बड़ा प्रेशर का ध्यान रखेंगे क्योंकि बैक मसाज पे जो हमारे बैकबोन से लेकर नेक तक का जो पार्ट होता है वो काफ़ी स्ट्रेसफुल पार्ट होता है, तो आपको बहुत अच्छे से करना होता है। जैसे कि बहुत सारे लोगों को स्पाइनल कॉर्ड में बहुत सारा पेन होता है, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें, बड़े अच्छे से आराम आराम से आपने करना है। और उसके बाद आप इस तरीके से थंब से लेते हुए जाएंगे ऊपर की तरफ और उसके बाद आप नीचे की तरफ इस तरीके से मसाज करेंगे। ये अभी हमारा चल रहा है क्लिनजिंग का पार्ट, क्लिनजिंग कर रहे हैं हम। और क्लिनजिंग के बाद हमने स्पंज से पूरा क्लीन करके हटा दिया। नाउ बारी आती है स्क्रब की। अब हम स्क्रब करेंगे। स्क्रब को आपको इस तरीके से लगा लेना है एंड then आपको स्प्रेड करना है। अभी हम स्प्रेड करेंगे। अब कई बार ना आप लोगों को हो सकता है कि सेंसिटिव स्किन वालों का स्क्रब करेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा you know normal hand से मसाज करनी है। बहुत ज़्यादा आप ये मत करना कि आपको किसी और का मतलब आप बहुत ज़्यादा टाइट हाथ से मत करना जिनकी अगर सेंसिटिव स्किन है तो। इसी तरीके से आपको अपने अपने हाथों का ऐसे इस तरीके से पंच बना लेना है स्क्रब जब करेंगे। और उसके बाद आप थोड़ा थोड़ा पानी लेते हुए, क्योंकि स्क्रब बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है, और थोड़ा थोड़ा पानी लेते हुए आप इस तरीके से पंच बना के और ऐसे गोलाई में सर्कुलर मोशन में, जिस तरीके से आप वीडियो देख रहे हो ना, पूरा वीडियो ज़रूरी नहीं है मैं बोलती रहूँ और आप, आप सुनते रहे, ज़रूरी है कि आप वीडियो ध्यान से देखिए। इंस्टाग्राम को पे अगर अभी तक मुझे फॉलो नहीं किया है ना तो go and follow me on my Instagram, because वहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती हूँ, हाईली एक्टिव रहती हूँ। वहाँ पे आप मेरे, मैं क्या कर रही हूँ अपनी पर्सनल लाइफ में, कहाँ जा रही हूँ, कहाँ घूम रही हूँ, क्या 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 करती हूँ, वो सब चीज़ें आप देख सकते होंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं मसाज, बैक मसाज स्क्रब से, और आप दूसरे पैर पे भी हमने इसी तरीके से करनी है। अब आप देख सकते हैं कि पैरों पे भी हमने इसी तरीके से करा है और इसी तरीके से आप पैरों, आप बैक पे करेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि हमें करना पूरे पूरे पार्ट पे है, लेकिन इस तरीके से ही करना है। और हर बैक मसाज आपको ध्यान रखनी है। अगर आप किसी सेंसिटिव स्किन पे बैक पे मसाज कर रहे हैं या स्क्रब, ये हमारा स्क्रब का पार्ट चल रहा है, तो थोड़ा सा लाइट हैंड से करेंगे। और मैं आपको साइमल्टेनियसली लेग्स पे इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि आप ये ना भूल जाएं कि हम सिर्फ बैक पे ही करनी है, तो हमें लेग्स पे भी उसी तरीके से करना होता है। और उसके बाद आप स्क्रब को भी इसी तरीके से क्लीन कर लेंगे, जैसे कि आप लेग्स पे भी देख रहे हैं हमने स्क्रब किया और उसके बाद हमने स्पंज से क्लीन कर लिया। इसी तरीके से आप कर लेंगे क्लीन स्क्रब को। अब यहाँ पर जो मैंने आपको ऑयल दिखाया था, वहाँ आप ऑयल से मसाज करना स्टार्ट करेंगे। गाइस बहुत अच्छे से आपको body polishing करनी चाहिए, ये चीज़ का आप ध्यान रखें। और अब यहाँ पर बॉडी, अब हम क्या करेंगे, ये जो मसाज है ना, ये मैं आपको बैक पर करके दिखा रही हूँ, आपको लेग्स पर और सब तर, सब जगह करना है, हैंड्स पर भी करना है। तो आप ये चीज़ का बड़ा ध्यान रखेंगे। हम ऑयल से मसाज कर रहे हैं, आप देख सकते हैं मैं पैरों पे भी आपको यहाँ पर
पैरों पे भी आपको सेम इसी तरीके से ऑयल से मसाज करना है सर्कुलर मोशन में। कहने का मतलब है फुल बॉडी आपको यहाँ पर ऑयल से मसाज करना होता है, कुछ इस तरीके से जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। सो यस गाइज, ये आप देख सकते हो कि इस तरीके से ही हमें body polishing करनी होती है। मसाज आपको कुछ देखिए अपलिफ्ट करते हुए गर्दन पे इस तरीके से देना है और इस तरीके से मसाज करनी है आपको फुल लेग्स पर भी। तो I hope आप लोगों को ये पूरा वीडियो समझ में आ रहा होगा बहुत अच्छे से। देखिए इस तरीके से टैप टैप करते हुए मसाज करनी है। जितनी अच्छी मसाज होगी उतना रिलैक्स आपको आपके क्लाइंट को लगेगा। सो, बहुत अच्छे से आपको रिलैक्सिंग मसाज देनी है और इसी तरीके से नेक पर भी देनी है एंड then ये पॉइंट्स पर प्रेस करना है कुछ ऐसे। और आपको इस तरीके से हैंड्स पर भी मसाज करनी होगी, जैसे कि मैंने आपको बोला ही था कि फुल हैंड्स पे, फुल लेग्स पर न, और आपके बैक पे, यानी कि बैक पे पूरी मसाज करनी होगी। नाउ ये है पैक। अब body polishing में पैक आपको कई बार You know उसके साथ भी मिलता है। और ये हमारा डी टेन पैक है जो कि हमारा रागा का डी टेन पैक से हमने किया है। ये हम, ये मतलब मैंने पैक अलग से लिया है, लेकिन कई बार आपको प्रोडक्ट में भी पैक मिल जाता है। फाइनली जो ये पैक होता है, हम पूरी बॉडी पर इसको अप्लाई करते हैं एक ब्रश की हेल्प से कुछ ऐसे, और इसको 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। और 10 मिनट के बाद आप 10 मिनट के छोड़ने का मतलब ये होता है कि ये पैक अपना काम कर देगा, पूरी बॉडी से रिमूव कर देगा टैनिंग। और उसके बाद आप 10 मिनट के बाद इसको स्पंज की हेल्प से 10 या 15 मिनट 15 मिनट के बाद ज़्यादा टैनिंग हो रही है तो 15 मिनट, अदरवाइज़ 10 मिनट के बाद आप इसको स्पंज की हेल्प से हटा सकते हैं। इसी तरीके से हमें पूरी bodypolishing करनी होती है गाइज़। ये होता है हमारा पूरा bodypolishing का स्टेप्स। तो आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ आया होगा। bodypolishing ब्राइडल्स को ज़रूर करानी चाहिए, उनकी बॉडी में चमक आती है और मसाज करने से रिलैक्स भी होते हैं, तो हमारे फेस पर भी ग्लो आता है। सो गाइज़ ये था आज का हमारा पूरा video. Thank you so so very much for watching. अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर प्रेस करिएगा। ठीक, thank you so very much for watching. Bye bye, take care.